Hello दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो पर। और आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं दोस्तों रेलवे फार्मासिस्ट की जो हमारी वैकेंसी निकली है 246 पोस्ट पर, उसके बारे में थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। देखो अभी तक ऑलमोस्ट हर किसी ने यहाँ पर जो जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट था उन्होंने यहाँ पर आरआरबी अपने जोन वाइज यहाँ पर फॉर्म को फिल कर दिया होगा, ठीक है। अब मैं दोस्तों आपको बता दूं कि आपकी लास्ट डेट जो है भाई वो आपकी रहेगी 16/9/2024, यानी कि आज का दिन मिलाकर आपके पास अभी 4 दिन पूरे पूरे हैं और आप अभी तक अपने लोग जो भी रह गए हैं वो लोग यहाँ पर फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। आराम से करो, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि फॉर्म आपके 17 तारीख से स्टार्ट हो गया था, यानी कि 17 अगस्त से। तो आज कुल मिलाकर यही कुछ 26 से 27 दिन हो चुके हैं और यहाँ पर काफ़ी लोगों ने फॉर्म भरा भी होगा और काफ़ी लोगों ने फॉर्म में कोई ना कोई गलती करी होगी, ठीक है। नॉर्मल सी बात है भाई, हम लोग इंसान हैं, हम ही लोगों से गलती होती है, तो बहुतों ने गलती करी होगी, जैसे मैंने भी एक गलती कर दी है, ठीक है। तो वही मैं आपको बताने वाला हूं कि भाई देखो यहाँ पर आपको आरआरबी दे रहा है एक मौका इन सारी चीज़ों को सही करने का। आपकी चीज़ों में जो चीज़ें गलत हो गई हैं उनको सही कर सकते हैं। पहले मैं बता दूं कि आपकी डेट जो रहेगी वो करेक्शन की कब से कब तक रहने वाली है। देखो करेक्शन की जो डेट है वो आपकी रहेगी 17 सितंबर से लेकर आपकी 26 सितंबर तक, यानी कि टोटल आपको यहाँ पर 9 दिन मिल रहे हैं। 9 दिन के आप अंदर जो चाहे वो आप यहाँ पर करेक्शन कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर एक टर्म एंड कंडीशन है कि आप कुछ चीज़ों को सही नहीं कर सकते। जैसे कि दोस्तों आप जब अपना रेलवे का अकाउंट क्रिएट करते हैं, ठीक है, उसमें आप पहली बार तो कोई चेंज नहीं कर सकते। आप ईमेल आईडी अपनी चेंज नहीं कर सकते। जब आपने क्रिएट एन अकाउंट किया होगा तब आपने वहाँ पर ईमेल और फ़ोन नंबर अपना वहाँ पर फिल किया होगा, इन दो चीज़ों को आप वहाँ पर चेंज नहीं कर सकते। तो दोस्तों यहाँ पर तीसरा जो पॉइंट है वो ये है कि आपने जो भी आरआरबी में फॉर्म को भरा है, जैसे बेंगलोर में भरा हो सकता है, कोलकाता में भरा हो सकता है, मुंबई में भरा हो सकता है, तो जिस भी आपने आरआरबी को चूज़ किया है उस आरआरबी को चेंज नहीं कर सकते। ये तीन चीज़ें जो हैं आप चेंज नहीं कर पाओगे करेक्शन की डेट के अंदर। अब आप चेंज क्या कर सकते हो, जैसे दोस्तों आपने अगर आपके पिताजी का नाम गलत हो गया, अगर आपका माताजी का नाम गलत हो गया है, या आपने कोई डॉक्यूमेंट गलत अपलोड कर दिया है, या कोई डॉक्यूमेंट ठीक से अपलोड नहीं हुआ है, तो दोस्तों यहाँ पर दूसरी जो बात है भाई, अब यहाँ पर देखो, अब ये जो करेक्शन है ना ये कोई फ्री में तो नहीं होने वाला है, इसके लिए आपको देने पड़ेंगे पर करेक्शन के ढाई सौ रुपये। यानी कि आपसे अगर मैं एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको बताऊं तो दोस्तों मेरा जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो थोड़ा सा गलत है, तो मैंने उसी को अब मैं चाह रहा हूं कि भाई मैं उसे दोबारा अपलोड करूंगा, ठीक है। तो क्या होगा दोस्तों, मैं जो भी चेंज करूंगा, मान लो मेरा कास्ट सर्टिफिकेट गलत है, मैं उसे अपलोड करूंगा दोबारा, तो मेरे से आरआरबी लेगा पहले तो दो सौ पचास रुपये, वो होगी मॉडिफिकेशन फीस। तो मेरे से वो दो सौ पचास रुपये ले लेगा, तब मैं जाके जो जो चीज़ें मेरी गलत हो सकती हैं, अगर मैं अपना चेक करूंगा कास्ट सर्टिफिकेट देखो मेरा गलत है, तो मैं उसको पहले तो अपलोड करूंगा, बिल्कुल करूंगा। उसके बाद मैं और चीज़ें देखूंगा कि भाई मेरे और भी कोई डिटेल यहाँ पर गलत तो नहीं फिल है, तो जो जो एक बार में अगर जो जो चीज़ें सही हो सकती हैं वो मैं सारी सही कर दूंगा। अगर दोस्तों मान लो आपने कोई आपका डॉक्यूमेंट गलत हो गया, फिर आपने सबमिट कर दिया, ढाई सौ रुपये आपने पेमेंट कर दिया, उसके बाद आपको ध्यान आया अरे ये तो अभी एक और गलती यहाँ पर रह गई थी, तो फिर आपको ढाई सौ रुपये देने होंगे। यानी कि एक बार में ही ढाई सौ रुपये दे के आप वहाँ पर जो जो चीज़ें आपसे गलत फिल हो गई हैं उनको आप सही कर लो। उसके बाद आपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट निकाल के अपने पास रख सकते हो। तो दोस्तों हर बार करेक्शन पर यानी कि हर बार मॉडिफिकेशन पर आपको ढाई सौ रुपये पे करने होंगे, इसीलिए आप लोग एक बार अपने फॉर्म को मेक श्योर करके देख लेना भाई क्या क्या गलती है, जो एक बार में ढाई सौ रुपये दोगे उसी के हिसाब से आप अपना चेंज कर लो, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर जनरल ओबीसी एससी एसटी या कुछ भी कैंडिडेट हुआ उसको सबको ही ढाई सौ रुपये यहाँ पर पे करने होंगे। और यहाँ पर आपकी जो फीस है ये नॉन रिफंडेबल है, यानी ये फीस आपकी वापस नहीं आने वाली है करेक्शन वाली। बाकी दोस्तों आपकी जो फीस है वो वापस आएगी जब आपने पाँच सौ रुपये यहाँ पर अपना पेमेंट किया होगा या ढाई सौ रुपये जो भी आपने पेमेंट किया होगा वो उतनी आपकी फ़ीस उसमें से रिटर्न आएगी। बाकी ये जो आपकी मॉडिफिकेशन फ़ीस है ये आपकी नॉन रिफंडेबल है, इसमें एक भी रुपये आपका वापस नहीं होने वाला। तो दोस्तों हमें यहाँ पर इंतजार करना पड़ेगा सत्रह तारीख से लेकर छब्बीस तारीख तक का, जिसके बीच हमारे मॉडिफिकेशन हो सकता है। यही दोस्तों आज की वीडियो में बताना था आपको। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें।